हेलो गाइस मैं हूँ रिशा प्रसाद आपकी मनजिल के इस सफर में आप सबका एक बार फिर से सवागत करता हूँ तो आज physical education class 12 का जो chapter number 2 है sports and nutrition इसके जितने भी important MCQs है जो आपके board में आ सकते हैं उसके बारे में हम discuss करेंगे सबसे पहला हमारा जो question है balance diet consists higher sources of balance diet में क्या चीज़ ज़्यादा होता है protein ज़्यादा होते है fruit ज़्यादा होते है Fet ज़्यादा होते है Nossa all the component in balance form जितने भी महतपूर्ड component है वह एक balance from में होते हैं कि उसका right answer क्या होगा जिसका right answer व्यदुक्त है d जितनेặt recipient होते हैं वो एक balance-form में होते हैं ठीक है तो हमारा question number two है, nutrients are the chemical, nutrients इस तरीके के chemical जो हमारे खाना में होते हैं, वो क्या करते हैं, they are needed for replacement of tissue, क्या वो tissue के replacement के लिए होते हैं, essential for growth, हमारे growth के लिए जरूरी होते हैं, our body needs, हमारे body की जरूरत होती है, जो उन्हें लेना पड़ता है, या all of that, या या ये तीनो जो है, वो तीन के जरूरत पड़ती है, okay, question number three को देखते हैं, क्या है, which of the following is a silent feature of the balance diet का कौन सा important इसमें से feature है, it should be in definite proportion, क्या ये definite proportion में होता है, कि इतना इतना, या it contains all the essential nutrition, या इसमें सारे important nutrition होते है, या it make our tummy full, या यह हमारे पेट को सरीफ भर देता है, ठीक है, या it should contain more fat, या इसमें ज्य ज्यादा fat होता है, क्या होता है, इसका answer होगा, it contains all the essential nutrition, जितने भी important महत्पुन nutrition होते हैं, वो क्या होते है, balance diet में होते हैं, तो ये इसका important point है, okay, question number four को हम देखते हैं, क्या है, which one of the following is not a macro nutrition, इसमें आपको बताना है कि macro nutrition इसमें से कौन सा नहीं है, fat, carbohydrate, roughage या protein, इसका आप macro होता है, एक micro होता है, तो macro कौन सा नहीं है, तो roughage जो है macro nutrition नहीं है, ये micro है, क्या है, micro है, बाकी तीन जो आपका मिल गया, ये macro हो, ठीक, इसको अच्छे सिर्याद रख लीजेगा, question number five को हम देखते हैं, क्या है, which of the following macro nutrition, इसमें भी macro nutrition के बारे में पुछा है, help us in the keeping our body warm, जो हमारे body को गरम रखने में मदद करता है, कौन सा nutrition, carbohydrate, protein, vitamin या fat, इसका answer बहुत सिंपल है, आप सभी को comment section में जरूर इसका answer देना है, तो right answer क्या है, बताइए जल्दी, wait कर रहा हूं है, जी हाँ, इसका right answer है, fat, okay, अगर नहीं भी आता है, at least try तो करीना, कोई comment बाने साब क दिक्कत तो होगा नहीं, ऐसा भी नहीं कि मेरा बहुत कुछ हो जा रहा है, एक लिस ट्राय आपको हो जागा, practice हो जागा, तो जब practice करते रही है, ठीके ना, question number six को देखते है, the main sources of protein are, जो main sources है protein का वो क्या है, fish, meat and eggs है, green vegetables है, wheat and rice है, या sunlight and water है, कौन सा है, तो fish, meat and egg जो है, ये क्या है, rich source, या main source of protein कह सकते हैं, आपको है, ठीक ना, आप सभी बच्चों से मेरे request है कि आप channel को जरूर subscribe करें, क्यूंकि मैं इतने मेहनत से आप सभी के लिए video बना के लाता हूं, और बहुत कम लोग, मैं इसले video में भी कहा कि बहुत कम लोग है, जो subscribers मेरे, मतब चैनल म पर 7 हमारा है, which macron minerals help in hydro balance in our body, जो हमारा hydro balance को maintain रखता है body में, कौन सा mineral आपको बताना है, potassium, calcium, sodium या phosphorus, इसका right answer क्या होगा, बताइए जल्दी से, तो potassium ऐसा एक mineral है, जो हमारे body में क्या करता है, hydro balance को बनाया रखने में बहुत ज्यादा योगदान इसका है, तो potassium को अच्छे से याद रखिएगा, उसके बाद, यह potassium और magnesium जो होता है, यह कभी को पूछ लेता है, कि किस तरीकी के vegetables में मिलते हैं, या fruits में मिलते हैं, तो potassium और magnesium जो है, यह आपको बनाना में सबसे ज़्यादा मिलता है, इस चीश को आपको बहुत रखना है, okay, question number 8 को देखते है, which of the following is not a form of carbohydrate, इसमें से कौन सा जो है, जो carbohydrate का एक form नहीं है, multiple, simple, complex, या all of this, या यह सब जो है, नहीं है form, तो multiple जो है, यह क्या है, एक form नहीं, बलकि simple और complex, दो तरीकी के carbohydrates होते हैं, ठीक है, यह multiple नहीं होगा, तो right answer हमारा A है, इसमें, question number 9 को देखते है, which of the following is not a element of carbohydrate, कौन सा element नहीं ह है, carbohydrate का, carbon, nitrogen, hydrogen, या oxygen, इसका right answer होगा, nitrogen, बाकि carbon, hydrogen और oxygen, यह तीनों important element है, carbohydrate के, ठीक है, इसको आपको याद रखना है, तो nitrogen नहीं है, इसका right answer यह होगा, not पूछा है, जो भी not वाला question है, उसको आपको बहुत ध्यान से करना है, otherwise आपका पुरा question जो है, गलत हो जाएगा, बह question number 10 को देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, protein are turned into which acid by our digestive system, यह class 10 और 9 में भी आपने पढ़ाता है, कि हमारे digestive system, जो system है, इसमें protein को किस चीज में बदल देता है, किस acid में यह convert हो जाता है, scorbic acid में, hydrochloride acid में, lactic acid में, यह amino acid में, तो amino acid में हमारे protein को convert कर दिया जाता है, digestive system के द्वारा, उसका amino acid जो है हमारे body में यह अच्छी तरगी से मिल जाता है, ओके, तो यह आपको अच्छा सियाद रखना है, question number 11 को देखते हैं, क्या है, name the most concentrated form of energy present in our food, सबसे आपको क्या कर से मिलता है, जिससे energy किसे fat से मिलता है, carbohydrate, vitamin, mineral से मिलता है, जल्दी से बताइए मुझे, so fat से ज्यादा सबसे हमको energy हमारे body में मिलता है, ठीक है, यह आपको एक percentage बता देता हूँ, male में 20% से ज्यादा fat उसके body का हिसाब से मतलब जितना weight है उससे नहीं होना चाहिए, और female में 30% से ज्यादा fat उनके body में नहीं होना चाहिए, जितना उनका weight है, अगर उससे ज्यादा होता है, तो यह harmful है, और male के लिए थोड़ा कम है, उसको अच्छे सियाद रखिएगा, which among the following vitamins is not fat soluble, आपको बताना है कि कौन सा जो vitamin है, वो fat soluble नहीं है, यानि कि वो fat में नहीं घुलता है, अब आपको मैं एक छोटा सा video, next video में provide कर दूँगा, जिसमें आपको बता दूँगा कि कौन-कौन सा vitamin fat में घुलता है, कौन-कौन सा water में मिलता है, बहुत easy trigger मैं आपको बता दूँगा, ठीके, तो अभी करी मैं आपको बता देता हूं कि vitamin जो हमारा B होता है, ये fat में soluble नहीं है, बाकी A, D और E, और K vitamin जो है, ये fat में घुल जाता है, और बाकी आपका जो B बज गया, और क्या बज गया है, C, ये दोनों जो है आपके water में soluble होते हैं, water में होत जो आपको बहुत ज़्यादा energy प्रभाइड करता है, किस से, carbohydrate से, protein से, mineral से या vitamin से आपको बताना है जल्दी से क्या होगा, तो carbohydrate से सब बहुत ज़्यादा आपको energy भी प्रभाइड होता है, yielding food है, ओके ना, इसको याद रखना है, question number 14 को देखते हैं क्या है, cereals like wheat, rice, mage and pulses are good sources of which of the following, वो किस चीज़ का good sources है, fat के, proteins के, carbohydrates के, minerals के, बताईए कमेंट सेक्सर में, मैं इंतिजार कर रहा हूँ, तो जी हाँ, आपका answer बिल्कुल सही है, carbohydrate जो है, ये एक rich sources है, जिसमें wheat, rice, mage and pulses में मिल जाते हैं, तो इसको अच्छे से याद रखिएगा, जिसमें carbohydrate क्या होत of potassium, तो potassium का good source क्या है, मैंने आपको थोड़ा देर ऊपर ही बताया, orange में, apple में, kiwi में, ये banana में, जल्दी से comment section ने बताईए, इसका answer क्या होगा, जी हाँ, आपका answer बिल्कुल सही है, banana इसका right answer होगा, जिसमें बहुत ज़्यादा potassium भी मिलते हैं, और magnesium भी मिलते है, तो ये body क को अच्छा नहीं दिखेगा, तो vitamin A, B, C या D, जल्द से बताईए, ममी लोग भी बोलते हैं, कि ये खालो बेटा, जिससे आपको vitamin बढ़ेगा है, यानि कि papaya खालो बेटा, आपको देखनी की छमता बढ़ेगी, आपके आखों की ताकत बढ़ेगी, तो vitamin A हमको क्या में मिल होता है, जब किसी का कट जाता है, या किसी के body, या किसी के दातों से बहुत ज़्यादा देखीगा, खून निकलने का problem होता है, तो उससमें vitamin K का यूज किया जाता है, या तो injection के दवारा, या tablets के दवारा आपके सरी में provide किया जाता है, जिससे आपका blood का clotting हो, blood गारा हो ज vitamin C, vitamin D, vitamin K, या vitamin E आपको बताना है, तो vitamin C right answer होगा, इसके कमी से body में scurvy का problem होता है, ठीकि ना, तो vitamin C आपको क्या में मिल जाता है, जैसकि कमला लेबू, संत्रे, ये सारे चीजों में आपको बहुत ज़्यादा क्या मिल जाते है, vitamin C मिल जाता है, जो अभी corona का time में भी आप से body से निकल जाता है, तो इसलिए इसका daily consume करना बहुत ही जरूरी है, आप चाहे निम्बू भी खा सकते है, lemon खाईए, जिससे आपके body में C जाते रहे, जो आपके body के लिए अच्छा है, इसलिए C को आपको consume regularly करना चाहिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं, एक limit में, हर में, vitamin B2, उसका question number 20 को देखते है, which one of the following is example of macrominerals, इसमें से कौन सा example है, macrominerals का, copper, calcium, iodine या cobalt, बताइए जल्दी से क्या होगा इसका answer, तो इसका answer होगा calcium, जो क्या है, macronutrition है, और बाकी जो ये 3 बज़ गया है, ये क्या है, micro है, क्या है, micronutrition है, इसमें और भी बहुत सरे minerals आजाएंगे, जैसे की, fluorine आजाएंगे, zinc आजाएंगे, chromium आजाएगा, ये सरे चीज, macro के अंदर आजाता है, calcium, potassium, sodium, magnesium, phosphorus, ये 5 होते हैं, तो अभी के लिए 20 questions, बाकी की questions बज़ गया है, वो मैं आपको अगली वीडियो में कराऊँगा, क्योंकि अगर इसी वीडियो में क है अगरी वीडियो में की नहीं आजाएंगे, वीडियो में का ये McT IFK ohneना में, Śजा में कैक की में करें वीडियो में क्योंकि आजाएंगे, हैं चलाएंगे, हैं ये不會 रहि Twoabyrinth, हैं ए는 वेंसे की का इसी प्सी रह वीडि़ ए अभी पता है, अगार बाएंगे, इसा